comic story adda पे आपका स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ raj comics से। इस कॉमिक का नाम है Johar. तो टाइम ना वेस्ट करते हुए आप लोग चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और हम लोग सीधे बढ़ते हैं कॉमिक की तरफ। तो कॉमिक का नाम है Johar, चित्रांकन है राम वाइकर। Johar के गेट के दरवाजे पर लिखा है Johar एमएससी पीएचडी ऑप्शन। इतनी लंबी चौड़ी डिग्री करके कहीं हम गलत तो नहीं कड़क गए? अबे पुलिस स्पेशल फोर्स का सार्जेंट होकर भी अक्ल खड़क रही है तेरी। सारे ठग इसी तरह की डिग्रियां लिखते हैं। दोनों महाशय पुलिस के नामी जासूस कड़क सिंह और खड़क सिंह हैं। अच्छा तो ले, खड़का दी मैंने घंटी। ट्रिन ट्रिन। अबे देख परदेसी, रात के बारह बजे किसकी अक्ल का घंटा बज रहा है? सुबह का अलार्म बज रहा है, हमें जाग जाना चाहिए। ट्रिन ट्रिन। अबे अलार्म नहीं, दरवाजे की घंटी है। हम्म, मैं अभी आने वाले को शूट करता हूँ। कौन गधा है? गधा? I will shoot you. Shoot? Khadak Singh से जुबान खड़कता है, हमें गधा बताता है। शूट तो हम करेंगे पुलिस स्पेशल रिवॉल्वर से, अभी कड़का देंगे। बॉस, वह रिवॉल्वर धारी डकैत हैं, गेट रेडी। अबे मेरे घर में डकैत को रद्दी अखबारों के अलावा क्या मिलेगा? आने दो। Hands up. रात के बारह बजे हमारे घर डकैती डालने आए हो, मेरे पल्ले क्या धरा है जमूरो? हम डकैत नहीं, मैं सार्जेंट खड़क सिंह हूँ और मैं सार्जेंट कड़क सिंह हूँ और हम दोनों पुलिस स्पेशल फोर्स के खड़कते कड़कते जासूस हैं। हमें तुम्हें गिरफ्तार करने आए हैं। तुमने एक जौहरी को ठगा है। जौहरी को ठगा है? क्या सबूत है तुम्हारे पास? ये रहा अखबार जिसमें कड़कदार न्यूज छपी है। लो खुद पढ़ लो अपनी खबर। हम हथकड़ी खड़काने के लिए तैयार हैं। अखबार में लिखा था, Johar ने जौहरी को ठगा। पढ़ लिया तुमने अपना कारनामा? हमने अपनी जासूसी का खड़का बजाए सारी रात और फिर खड़कते कड़कते तुम तक पहुंच ही गए। Now you are under arrest. Hmm, मोहलत हुजूर, मोहलत। मुजरिम को सफाई का मौका दिया जाए। मौका दिया जाता है सिर्फ पाँच मिनट, लेकिन तुम यहाँ से फरार नहीं हो सकते और हम रिश्वत भी नहीं लेते। You understand? एक मिनट बाद। अब आप जासूस महोदय इस न्यूज़ को स्वयं पढ़कर फैसला करो। हर न्यूज़ थी, जौहरी ने Johar को ठगा। ये क्या कड़का? कड़क सिंह, हमने न्यूज़ गलत कैसे खड़का दी? मेरी खोपड़ी में तो बिजली कड़क रही है।
मैं तुम दोनों पर मानहानि का दावा कर दूंगा। मैं खुद अखबार दनादन का प्रेस रिपोर्टर हूँ, सस्पेंड करा दूंगा। You understand? माई बाप, हमें माफ कर दो, अभी तो हमने पूरी तरह जवानी भी नहीं कड़काई हुजूर। ठीक है, पर एक शर्त पर माफ कर सकता हूँ, तुम लोग असली मुजरिम को गिरफ्तार करोगे। यही तो हमारी ड्यूटी है, कड़का देंगे सब मुजरिमों को, बिल्कुल खड़का देंगे। अब चलते हैं सीधे जौहरी के पास। कड़क सिंह खड़क सिंह के जाने के बाद, बॉस आपने चमत्कार कैसे किया? परदेसी बेटे, मैं न्यूज को तोड़ मरोड़ कर पेश करने में महारत रखता हूँ। अब देखो, दरअसल में न्यूज इस तरह है, किसी जौहरी ने दूसरे जौहरी को ठग लिया। ऑल राइट, लेकिन मात्रा की मिसप्रिंट की वजह से छपा था कि जौहर ने जौहरी को ठगा। जौहर नाम का सबसे बदनाम आदमी मैं ही हूँ। सारे नेता मुझे पकड़वाना चाहते हैं, इसीलिए ये दोनों मूर्ख पहले झटके में यहाँ पहुंच गए। इन्हें मूर्ख बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा कमाल दिखा दिया। काले साइन पेन से जौहर के रा अक्षर पर मात्रा लगाकर री बना और री की मात्रा ब्लेड से मिटाकर रा बना दिया। इस तरह न्यूज पलट गई, जौहरी ने जौहर को ठगा। You are great boss. परदेसी बेटे, आप जरा तैयार हो जाओ, हम इस केस की इन्वेस्टिगेशन करेंगे। Okay boss. टैक्सी। ये काम चुनचुन स्मगलर का है परदेसी बेटे। लेकिन बॉस, मैंने तो सुना है चुनचुन हांगकांग में रह रहा है। बेटे परदेसी, वह एक ही वक्त पर चार जगह मौजूद हो सकता है। लेकिन आपको कैसे यकीन है कि यह काम उसी का है? काम करने का तरीका, उसने कई बार जौहरी बनकर जौहरियों को ठगा है। नकली हीरे बेच जाना उसी के फन का कमाल है। वह एक ही तरह के दो किस्म के हीरे रखता है, सौदा असली करता है और बेचता नकली है। पहले वह अपने आप को बहुत बड़ा जौहरी बताकर कुछ सौदे ईमानदार से करेगा और फिर एक ही झटके में चूना लगा देगा। चलिए परदेसी बाबू, हमारी मंजिल आ गई। और यहाँ बोर्ड लगा था, लाल गोलू ज्वेलर, गोल गोला कुआं गोल मार्केट, गोल गोल करण नाथ वाले। यहाँ तो हर चीज गोल है गुरु, दुनिया ही गोल है बेटे परदेसी। और अंदर खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां और कड़क सिंह के कड़कने से कड़कती हैं बिजलियां। तुमने जौहर नाम की प्रेस रिपोर्टर को ठगा और खबर उल्टी छपवा दी। लाला Golu, you are under arrest. कड़कदार हथकड़ी लेकर आए हैं हम। मेरा तो दिवाला निकल गया, सूख कर छुआरा हो गया और तुम लोग मुझे ही बंद करने चले आए।
उल्टा कोतवाल चोर को डांटे? अरे नहीं, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। हे भगवान, इन पुलिस वालों से मुझे बचा लो, मैं क्या करूं? मुझे कप्तान तिरंगा को फोन करना चाहिए। इस मुसीबत पे सिर्फ कप्तान तिरंगा ही बचा सकता है। चाहे जिसे फोन कर लो, लेकिन खड़क सिंह जैसे खड़कतालू को तुम्हें किसी की रिश्वत बचा नहीं सकती। कप्तान तिरंगा, मैं जौहरी बोल रहा हूँ। यहाँ पर पुलिस ने मुझे गोल कर दिया है। गोलू जौहरी, तुम्हें कोई गोल नहीं कर सकता। मैं अभी आता हूँ। कुछ दे लेकर फैसला कर लो खड़क सिंह। क्या कहा? रिश्वत, भ्रष्टाचार, काला बाजारी? तुम जैसे गोलमोल भ्रष्टाचारी को हिंदुस्तान के नक्शों में देखना नहीं चाहते। You are under arrest. अरे ठहरिए बंदा परवर, हथकड़ी लगाने से पहले हम गोलू जौहरी की तरफ से सफाई पेश करना चाहते हैं। आप कौन हैं जनाब? हमारी तीन रंग की ड्रेस का मतलब है कप्तान तिरंगा आ गया है। अटेंशन। आपके पास इस बात का क्या सबूत है? ये रहा सबूत। हाँ, तो ये बात है, किसी जमाने में हम भी इस तरह ठगा करते थे। एक मिनट, हम जरा बाथरूम होकर आए और कुछ देर बाद। अब देखो अपने इस सबूत को। हम्म, जौहरी ने जौहरी को ठगा। यह है असली न्यूज। आई समझ में किसने किसको ठगा? किसने किसे ठगा है? हम उसे गिरफ्तार करना चाहते हैं। फिलहाल तो तुम दोनों को मैंने ठगा है। Good bye. You mister, you are under arrest. जान बची तो लाखों पाए, लौट के जौहर तुम्हारी दुकान पर आए। तुम कौन, कहाँ से टपके? आसमान से टपके तुम्हारी दुकान पर अटके बंदे को जौहरी कहते हैं। वही पत्रकार? जी हाँ, वही जिसका जिक्र चल रहा था। लेकिन मैं तुम्हें परेशान करने नहीं, असली मुजरिम की बत्तीसी झाड़ने आया हूँ। क्या तुम जानते हो? अजी हम क्या नहीं जानते, हम जानते हैं कि आप स्मगलिंग के हीरो के सबसे बड़े खरीदार हैं। हे भगवान, आज सुबह सुबह किसकी शक्ल देखी। और हम ये भी जानते हैं कि आपके साथ कुछ पाँच लाख का नहीं मोटी हेराफेरी हुई है। हांगकांग से आपके पास हीरे आते हैं, मारे गए। जो हमसे सच्चाई छुपाता है उसका बड़ी जल्दी स्वर्गवास हो जाता है। मैं आपको सब कुछ सच सच बता दूंगा। हांगकांग से मेरे पास जो हीरे आते थे उसमें काफी मुनाफा हो रहा था। इस बार उसी पार्टी का सार्जेंट बहुत बड़ी खेप लेकर आया। एक करोड़ का सौदा था। मैंने अपना सब कुछ बेच कर माल खरीद लिया, लेकिन वह हीरे नकली निकले। जौहरी होकर भी क्या तुमने हीरे चेक नहीं किए? चेक किए थे, माल असली था, लेकिन जब मैंने उन्हें बाद में देखा तो नकली निकले। हम्म, मेरे ख्याल है उनने हीरे का पैक बदल दिया था।
और तुमने इनकम टैक्स से बचने के लिए असली रकम नहीं बताई। इसका मतलब उसके पास एक करोड़ के हीरे हैं और इनके द्वारा वह किसी और जौहरी को भी ठग सकता है। जौहरियों को ठगना तो खैर मुश्किल है, क्योंकि सबको पता चल चुका है। अब तुम मेरा एक काम करो, लेकिन सब टॉप सीक्रेट होना चाहिए। बेटा परदेसी, अब जरा कैप्टन तिरंगा से मिलाएं, हमारी स्कीम में तिरंगा कई रंग बिखेर सकते हैं। मुझे वह आदमी फूटी आंख नहीं भाता। तुम अपनी दोनों आंखें बंद रखना और कान खुले। कैप्टन तिरंगा का office. Hello uncle, good evening. आओ बेटा जौहर, किसकी खाट खड़ी करते फिर रहे हो? जमाना पहले मैं आपकी तरह बूढ़ा आलसी और शराबी हुआ करता था। शटअप, जमाना पहले मैं तुम जैसा आवारा बदमाश ठग ब्लैकमेलर जाहिल कहीं का हुआ करता था। अगर हम इस जमाने की बात करें तो आपको एक चक्र और मिल सकता है। चक्र? आहा, जमाना पहले जब मुझे चक्र मिलते थे तो मैं हर बार मेरे लहू का रंग बदल जाया करता था। आजकल तिरंगा खून मेरा रंगों में बह रहा है। मैं तिरंगा खाना खाता हूँ, तिरंगे कपड़े पहनता हूँ और मैं अब चौरंगा नहीं बनना चाहता, इसीलिए चौथा चक्र नहीं चाहिए। तो फिर आप मुझे ही चक्र दिला दीजिए। तुम जैसे घन चक्कर को चक्र कौन देगा भला? बुल्गारिया के शाही खानदान का शहजादा तुर्रम। मैं आपको बुल्गारिया का शहजादा तुर्रम बनाना चाहता हूँ। हैं? हम्म, जमाना पहले मैं शाही खानदान से ताल्लुकात रखता था। इस जमाने में भी आप शहजादे हैं अंकल शहजादा तुर्रम। हम्म, जहे नसीब। शहजादा तुर्रम बनने के लिए मुझे क्या करना होगा? वह सब मुझे करना है, आप सिर्फ शहजादा बनना है। अगले दिन का प्रमुख समाचार। शहजादा तुर्रम राजधानी में शहर के जौहरियों द्वारा स्वागत भोज का आयोजन। चुनचुन के अड्डे पर। ये शहजादा तुर्रम क्या बला है? इससे शहर के जौहरी क्यों प्रभावित हैं? बस यह पता लगाने के लिए होटल गेट आउट जाना होगा, वहीं ठहरा हुआ है वह। जाओ और पता लगाओ, और अगर हमारे मतलब का हो फौरन खबर देना। ओके बस। अगले दिन होटल आउट में मैं केसरिया जौहरी का सेक्रेटरी और मैं शहजादा थुर्रम का पब्लिक डीलिंग सेक्रेटरी। मेरी ही पूर्ण जिम्मेदारी पर शहजादा यहाँ तशरीफ लाया है। हमारे योग्य कोई सेवा? शहजादे ने ग्यारह शादियां की और ग्यारह की ग्यारह मर गईं। अब बारहवीं शादी की तैयारी चल रही है। किसी ज्योतिष ने उन्हें बताया कि अपनी दौलत का आधा हिस्सा हिंदुस्तानी हीरे खरीदने में लगा दें या हीरे अपनी नई बेगम को भेंट करें, बेगम जिंदा रहेंगी। ओ, तब तो बड़े पैमाने पर हीरे की खरीदारी होगी। पता नहीं कैसे सब जौहरियों को इस बात का पता चल गया।
लेकिन उन्हें नहीं मालूम शहजादे को वही हीरे पसंद आएंगे जो मुझे आएंगे। मैं आपका मतलब समझ गया, आपका कमीशन पक्का। तुम पहले समझदार आदमी मुझे मिले हो। शहजादे का हिंदुस्तान में आखिरी टूर है। इस बार भी हमने कुछ ना कमाया तो हमारी बेवकूफी होगी। चुनचुन का आदमी वापस अड्डे पर पहुंचा। मामला पक्का है उस्ताद। ठीक, अब जरा पूरी बात बताओ। चेले ने चुनचुन को पूरी बात बता दी। इस लालची सेक्रेटरी को आसानी से तोड़ा जा सकता है, शहजादे को हीरो की तमीज भी नहीं है। और जौहर अपना जाल बिछा रहा था। शहजादा तुर्रम, आपकी जिंदगी कैसी कट रही है? जमाना पहले हमारी जिंदगी ऐसे ही कटा करती थी, बस एक कमी है, जिन तीन रंगों से हमें मोहब्बत है वह तीनों गायब हो गए। जल्दी ही आपकी जिंदगी के सारे रंग लौट आएंगे। शिकार फंसने ही वाला है। अरे भतीजे, जरा मुझे भी तो पता चले कि गोरख धंधा क्या है। फोन की घंटी बज रही है, जरा देखूं, शायद शिकारी फंस गया है। जयपुर के केसरिया जौहरी आपसे भेंट करना चाहते हैं, उन्हें भेज दो। आप आराम फरमाइए, मेरा शिकार आ गया है। बाहर वाले कक्ष में मैं केसरिया जौहरी जयपुर से और मैं सेक्रेटरी ऑफ शहजादा तुर्रम। कुछ नायाब हीरे आपकी खिदमत में लाया हूँ। हीरा सचमुच जानदार है, लेकिन मैं चेक करवा लूं, सही कीमत लगाकर तभी बता सकता हूँ। शौक से। आप तशरीफ रखिए, मैं अभी आया। Johar तुरंत होटल के दूसरे रूम में पहुंचा। गोलू जौहरी, अब जरा इस हीरे की जांच करो। इस होटल के खर्चे तो मेरी जान सुखा दी है। तुम्हारा शहजादा दिन भर कई बोतलें पी जाता है। रो मत प्यारे, जब हीरे तो देखो। हाय, यह तो वही हीरा है। ऐसे ही बीस हीरे थे जिन्होंने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। अब तुम खुशी के आंसू बहा सकते हो। मुझे बताओ कहाँ है बैठक, मैं उसे गोली मार दूंगा। तो यहाँ चुपचाप पड़े रहो। हम्म, इसे ताले में बंद रखना चाहिए, वरना घपला कर देगा। हम्म, जनाब हीरा तो आपका कीमती है, लेकिन क्या एक ही है? आप सौदा तो पक्का करिए, पूरे बीस हीरे हैं। एक करोड़ पच्चीस लाख। मंजूर। लेन देन यहाँ नहीं, जमुना वन में होगा। वन में फोन पर बता दूंगा। और अगले दिन मिस्टर परदेसी, यह स्लिप थाना चटपट में पहुंचा दो। उसके बाद तुम्हें सीधे जमुना वन पहुंचना है और जैसे ही मैं सिग्नल दूं पुलिस का काम शुरू। ओके बॉस। कैप्टन तिरंगा आओ, अब चलें नोटों से ब्रीफकेस लेकर जमुना वन। और मैं क्या करूं? जमाना पहले मैं बाहर जोका करता था, अब तुम वह काम शुरू कर दो अपनी दुकान पर। इतनी जल्दी नोटों का इंतजाम कैसे हुआ? कुछ गड्डियां असली हैं, बाकी कोरे कागज के बंडल।
तुम्हारा क्या ख्याल है भतीजे, चुनचुन स्मगलर असली हीरे लेकर आएगा? हमें हीरे नहीं, चुनचुन चाहिए। और जमुना वन में टाइम हो गया, उसने इसी जगह बुलाया था। वह देखो, पेड़ पर एक निशान बना है, तीर का निशान। उधर चलो, इस चट्टान पर फिर दूसरा निशान बना है। और तीसरा, कहीं हम किसी तिलस्म में तो नहीं फंस गए। कोई आ रहा है। तुम लोग नोटों का इंतज़ाम कर लाए? हाँ, सारे करारे करारे हैं। लो देख लो, हीरे पूरे हैं और तुम भी लो, नोट पूरे हैं। अचानक हैंड्स अप, सब माल इधर रख दो वरना डुगडुगी बजा दूँगा। इन सबको यहीं बाँध दो, पुलिस को बता देना हरिया डाकू ने लूटा है। अबे हम क्या पुलिस को बताएँगे? पुलिस को तो तुम बताओगे कि तुम्हें कप्तान तिरंगा ने पीटा है। देख कप्तान तिरंगा का घूसा। और ये रहा जौरी का लॉक लपेट लंगोट ताओ। इन पिस्तौलों की घुड़की देता है बदमाश जमाना, पहले ड्रामे में खेला करते थे इनसे। अब हम तुम्हें नाड़े में बांधकर थाने ले चलेंगे। हमें माफ कर दो, हम डाकू नहीं हैं। चुनचुन ने हमें यह सब करने के पैसे दिए थे। हम्म, वह कहाँ गया? और भतीजा भी गायब है। इन गुफाओं में चुनचुन को पकड़ना आसान काम नहीं, वह यहाँ सब रास्ते जानता है। पता नहीं अब तक परदेसी पुलिस लेकर क्यों नहीं आया। मैं देखता हूँ। उधर पुलिस थाने में इस कार्ड में लिखा है, हीरो का ठग पकड़ना हो तो मेरे साथ चलो, यानी कि अब हमें कुत्तों की मातही करनी पड़ेगी। कड़क सिंह और खड़क सिंह को फौरन बुलाओ। तुमने अब तक हीरो का ठग नहीं पकड़ा गया और देखो कमाल इस कुत्ते का, हम सारा शहर खड़का रहे हैं। ठग का सुराग लगते ही हम सिर्फ हथकड़ी कड़कानी है। तभी ओ, यह कुत्ता बदमाश थाने में घुस आया। यह जौहर का कुत्ता है, इसे हवालात में बंद कर दो। शट अप, हमें इसके बताए रास्ते पर चलना है, you understand? मेरी माने इंस्पेक्टर, यह हमें जमुना नदी में खड़का देगा या किसी जंगली जानवर से खड़का देगा। ठग शहरी आदमी है, तिरंगे कपड़े पहनता है, जंगल में तो जंगली रहते हैं। इंस्पेक्टर क्यों हमें भी बेमौत कड़काना चाहते हो? खामोश। चलो, जब तक सिग्नल नहीं मिलता तब तक तुम लोग यहीं छुप जाओ। अब यह हम पर हुक्म भी खड़कने लगा। और उधर मुझे तिरंगी झंडी दिखाकर पुलिस को सिग्नल देना चाहिए। पुलिस वाले कहीं दिखाई भी तो नहीं पड़ रहे। मिल गया सिग्नल, वो देखो, गेट रेडी। इंस्पेक्टर बच के न जाने पाए, सचमुच कुत्ता ठीक जगह लाया है, वही है ठग। हम अभी हथकड़ी कड़काते हैं। ओ नो, वह कैप्टन तिरंगा है। Stop you fool. Bharat की एकता व अखंडता के नाम पर अपने आप को कानून के हवाले कर दो। हम तिरंगा पर गोली नहीं चलाना चाहते। ओह, वह चुनचुन भागता जा रहा है। Hands up, you are under arrest.
ये नालायक ना तो मुझे कुछ करने देंगे और ना खुद कुछ करेंगे। पकड़ो, जाने ना पाए। अभी तो मेरे हाथ में पत्थर भी है, तुम्हारी रिवॉल्वर को भी देखता हूँ। पहाड़ी से नीचे, मैं अपने बॉस की गंध सूंघ सकता हूँ। मेरे पीछे आओ, हरी अप। ऊपर, ओह, मेरी रिवॉल्वर। हो, पत्थर लगते ही छूट गई। पहाड़ी की दूसरी तरफ़ जौहरी चुनचुन के पीछे था। अपने हाथ उठा लो और वहीं रुक जाओ। मैं तुम्हें हरगिज ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। तुम पुलिस के जासूस हो। तभी ऊपर से, मेरी रिवॉल्वर! हाय, गोली किधर से चली? ठाए। यानी कि वो रिवॉल्वर ऊपर से गिरी और जौहर को मिल गई। दुबक जा करके नीचे से हम पर गोलियाँ चल रही हैं। ऐसे लेटे रहियो जैसे सांप सूंघ जाए। मैं पत्थर बरसा के देखता हूँ। उफ, मेरे हाथ पर पत्थर किसने मारा? ये आदमी कोई जादूगर है। पहले इसके हाथ में रिवॉल्वर आया, फिर पत्थर। भागो! जय बजरंगबली! ऊपर से तिरंगा ने जंप लगा दी। वाह अंकल, एक ही झटके में पटक दिया। इधर से चलो, बॉस इधर ही गया है। अबे, यह पत्थर कहाँ से बरस रहे हैं? गोली चल रही है, पत्थर पर गोली लगी है। हम चुपचाप यहाँ से कड़क लें, वरना गोली आने पर भी आर पार हो सकती है। ये रहा चुनचुन स्मगलर और ये रहे पत्थर बरसाने वाले जादूगर। हम पर पत्थर बरसाए तुम दोनों ने, हम तुम्हें डिसमिस कर देंगे। <laughs> लेकिन ऑफिसर, इनकी रिवॉल्वर मेरे बहुत काम आई, तब इन्हें माफ़ कर दिया जाए। एकता व अखंडता के नाम पर तिरंगे को सलाम। तो यहाँ पर होती है ये कॉमिक जौहर ख़त्म। तो बताइए आपको जौहर की ये कॉमिक कैसी लगी? मिलती हूँ नेक्स्ट कॉमिक में, तब तक के लिए आप लोग चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। Thank you.